Hello guys, talking Duggal में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कपूरथला इलेक्ट्रिफिकेशन न्यू अपडेट के बारे में। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। Kapurthala railway station पर वायरिंग का जो डिजिटलाइजेशन का काम चल रहा है, प्रॉपर वायरिंग को सेटिंग की जा रही है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर, दो पर, और धीरे धीरे इसके कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ पर पोल्स भी लगाने शुरू कर दिए जाएंगे। और ये मैंने एक छोटी सी वीडियो बनाई थी आप लोग को दिखाने के लिए कि अभी कोई भी पोल नहीं लगाया गया प्लेटफॉर्म्स पे kapurthala railway station के। लेकिन kapurthala railway station के जब हम आउटर में जाते हैं तो वहाँ पर पोल लगने शुरू हो गए हैं और ऑलमोस्ट कपूरथला के आउटर पर पोल्स तो लग चुके हैं पूरे तरीके से। ये आप देखिए, ये मैंने कुछ वीडियो शूट की है आप लोग को दिखाने के लिए कि कितना काम हुआ है इलेक्ट्रिफिकेशन का kapurthala railway station पर। उम्मीद है कि बहुत ही जल्द इस काम के कंप्लीट हो जाने के बाद kapurthala railway station पर भी पोल्स, अ, मेरा मतलब है कि प्लेटफार्म पर भी पोल्स लगाने शुरू कर दिए जाएंगे और इसके बाद सीधा वायरिंग का काम शुरू कर दिया जाएगा। और जो अ, लोहिया खास से नकोदर वाली रेलवे लाइन है वो तो ऑलरेडी इलेक्ट्रीफाइड कर दी गई है, सिंगल लाइन इलेक्ट्रिफिकेशन, और ये रे, ये रेलवे लाइन भी सिंगल इलेक्ट्रिफिकेशन की जाएगी रेलवे की तरफ से। डबलिंग की अभी कोई भी अपडेट नहीं है इस प्रोजेक्ट पर। ये आप देख सकते हैं कि फाउंडेशन भी बने हुए हैं और अभी कुछ ही देर में ये पोल शुरू हो जाएंगे। ये आप देख सकते हैं एक पोल गया, आ, ये अभी दूसरा पोल आने वाला है। वायरिंग का काम इसीलिए रुका हुआ है क्योंकि इस प्रोजेक्ट को पहले कंप्लीट करना है, जो कि वायरिंग का काम चल रहा है, अभी डिजिटलाइजेशन का काम चल रहा है, उसको पहले मॉडिफाई करने के बाद फिर इस प्रोजेक्ट पर इलेक्ट्रिफिकेशन का काम शुरू कर दिया जाएगा। सो, ये मैं कुछ अपडेट आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। उम्मीद है कि आप लोगों को इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी और हर एक न्यू इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहे और मैं रोज़ कुछ ना कुछ अपडेट देता रहता हूँ। चलो वो तो है आगे की बात। आ, मैं इसके टारगेट के बारे में भी बता देता हूँ। मैं आप लोग को बता देता हूँ कि इस प्रोजेक्ट को 2022 में ही इलेक्ट्रीफाइड करने की संभावना है। बस ये kapurthala railway station का डिजिटलाइजेशन होने के बाद वायरिंग का काम शुरू कर दिया जाएगा। सो ये थी कुछ अपडेट इस प्रोजेक्ट के बारे में। इन्फॉर्मेशन कैसी लगी लाइक कमेंट और शेयर करके जरूर बता देना। और हाँ, आप लोग का फेवरेट चैनल talking duggal, इसे जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। Thank you.